अम्बाला कैंट कैंटोनमेंट बोर्ड की आज अंतिम मीटिंग हुई। आपको बता दें कि आज के बाद कैंटोनमेंट बोर्ड के सभी पार्षदों का कार्यकाल समाप्त हो गया है। आज 16 एजेंडे रहे जिन पर कैंटोनमेंट बोर्ड की तरफ से काम हुआ। बोर्ड भंग होने के बाद भी विकास कार्य निरंतर चलते रहेंगे। पार्लियामेंट में नया एक्ट बन रहा है, उसके बाद ही चुनाव की तारीख तय होगी। देखने वाली बात होगी कि उसमें कितना टाइम लगता है। आज अम्बाला कैंट कैंटोनमेंट बोर्ड भंग कर दिया गया है। जो भी चुने हुए पार्षद थे उनका आज आखिरी दिन था। आज कैंटोनमेंट बोर्ड की अंतिम मीटिंग हुई। कैंटोनमेंट बोर्ड का चुनाव 5 वर्ष के लिए हुआ था। उसके बाद 6-6 महीने के 2 एक्सटेंशन दिए गए। 6 साल के बाद बोर्ड भंग हुआ है। जब तक दोबारा चुनाव नहीं हो जाते तब तक सीईओ और प्रेसिडेंट की देखरेख में बोर्ड को चलाया जाएगा। वहीं विकास के कार्य निरंतर चलते रहेंगे। जिस प्रकार से सरकार की पॉलिसी आएगी और एक नया बोर्ड बनेगा और नए तरीके से काम चलेगा। पिछले 6 सालों में बोर्ड की तरफ से अच्छे कामों के लिए कमांडिंग अफसर ने सभी पार्षदों को बधाई दी है। वहीं कैंटोनमेंट बोर्ड के वाइस प्रेसिडेंट अजय बावेजा ने 6 साल के कार्यकाल में बोर्ड में हुए विकास के कार्य के बारे में बताया और उन्होंने गृह मंत्री के नक्शे कदम पर चलकर विकास कार्य करने की बात कही। अंबाला से अशोक अग्रवाल की रिपोर्ट।
नहीं, हमारा बोर्ड का जो कार्यकाल 5 साल का था, हम 5 साल के लिए 2015 में पार्षद चुने गए थे। उसके बाद हमें 6-6 महीने का एक्सटेंशन भी मिला। एक्ट के अकॉर्डिंगली 6-6 महीने का 2 बार हमें एक्सटेंशन मिल सकता है और हमारा पूरा कार्यकाल जो है वो 6 साल का रहा। इस दौरान हमने अपने माननीय मंत्री जी जैसे डेवलपमेंट में लगे हुए हैं पूरे सदर एरिया में और वो कर रहे हैं अम्बाला कैंट का विकास, उसी तरह हम उनको देखा देखी उनके मार्गदर्शन में हम कैंटोनमेंट का भी हमने इन 6 सालों में बहुत विकास किया और हमने स्टाफ के साथ मिलके हमारे कमांडर साहब, हमारे सीओ और हमारे जितने भी अधिकारी गण हैं, इन्होंने हमारा बहुत सहयोग दिया और मेरे साथी पार्षदों का मुझे बहुत सहयोग रहा और जो आर्मी के नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं वो उनका भी हमें बहुत सहयोग रहता था। हम मिल के सेना और सिविलियन के लिए विकास के कार्य करते रहे हैं और 6 साल में हमने बहुत ज़्यादा विकास कार्य किए। आप देखेंगे कि जो भी हमारे एरिया में आता है बाहर से उसको लगता है कि मैं किसी बहुत अच्छी जगह पे आया हूँ, तो आगे भी ये बरकरार रहेगा। आज हमारा बोर्ड का आखिरी दिन था, बोर्ड आज भंग हो गया, वेरी हो गया, तो अगले चुनाव अभी पार्लियामेंट में हमारा जो एक्ट है वो नया बन रहा है, वो टेबल होना है, उसके बाद देखो कितना टाइम लगता है। आज एजेंडे थे लगभग 16 एजेंडों पे हमने काम किया है। जो हमारे पेंडिंग काम थे वो चलते रहेंगे, निर्बाध गति से चलते रहेंगे। किसी तरह की कोई बजट की दिक्कत नहीं है, किसी तरह से कोई will power की दिक्कत नहीं है। हमें हमारे कमांडर साहब ने और सीओ ने अश्योर किया है कि जो भी आपके पिछले काम पास हुए हुए हैं वो एज it is चलते रहेंगे, कोई भी उसमें कमी आड़े नहीं आने दी जाएगी।
मीटिंग बुलाई गई थी क्योंकि हमारा ये कैंट बोर्ड जो है भारत सरकार के नोटिफिकेशन से डिज़ोल्व हो रहा है, क्योंकि पहले 5 साल के लिए ये इलेक्ट हुआ था, उसके बाद 6-6 महीने के 2 बार एक्सटेंशन दिए गए, तो ऑलमोस्ट 6 साल के कार्यकाल के बाद ये बोर्ड अभी डिज़ोल्व हो रहा है।
अभी जब नेक्स्ट इलेक्शन की डेट आएगी गवर्नमेंट नोटिफिकेशन की, तो फिर दोबारा से इलेक्शन होंगे और नए वार्ड मेंबर जो हैं जो बन के आगे आएंगे, तभी नया बोर्ड दोबारा कॉन्स्टिट्यूट होगा। तब तक के लिए जो प्रेसिडेंट कैंट बोर्ड है और सीईओ है वो इसको चलाएंगे। और अगर कोई बंदा सिविलियन नॉमिनेट होता है गवर्नमेंट की तरफ से रिकमेंडेशन के मुताबिक, वो इसका मेंबर बन के वो बोर्ड को चलाएंगे। बाकी जितने कार्यकाल हैं वो चलते रहेंगे। कैंट की तरक्की, कैंट में जो काम है वो जो हमारे बजटेड हैं, जितने भी हमारे वर्क सेंक्शन हुए हैं उसी प्रकार से चलते रहेंगे। काम में कोई कमी नहीं आएगी। पर अभी गवर्नमेंट का जो रेजोल्यूशन पास कर रहे हैं उसके हिसाब से जो हैं हमारे वर्क्स पर चलेंगे और जिस प्रकार से गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ आएंगी, नया बोर्ड बनेगा, फिर एक नई तरीके से काम चलेंगे। अदरवाइज़ जो है सारे काम जो है कैंट के हम मिलजुल के सिविलियन के साथ करते हैं। और ये बोर्ड ने पिछले 6 सालों में बहुत अच्छा काम किया है। आप देख सकते हैं कि पूरा कैंट चमक रहा है और एक अच्छी रहने की जगह है। तो मैं उस बोर्ड के सभी मेंबर्स को धन्यवाद देता हूँ इस मौके पे और आशा करता हूँ कि आगे भी अपना सहयोग देते रहेंगे, चाहे डायरेक्टली या इनडायरेक्ट रूप में अपने सजेशन से, अपने रिकमेंडेशन, ताकि हम जो हैं अपना काम उसी प्रकार से मेंटेन रखें। बाकी जैसे गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ आएंगी इसी प्रकार फिर हम कार्य किया जाएगा।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.